राजे के आप्दा प्रवंधन मंत्री जावेत खान और कानू को बीडवलीटी मंत्री मलेख खंड़क ने आसन सोल में ADDA के स्थाउस में बैट अपकर पस्टी पर्दमाल जिले के विवन अलाकों की बार के हालात की सभीछा की बैठिक के दौरान जिला प्रशाशन के अधिकारियों के साथ राहत और बचाफकारी तथा बार प्रभावितों को मुआपजा देने को लेकर बिचार रिमर्स किया इसके बाद दोनों मंत्री ने बार प्रभावित इलाकों का दौरा भी किया आसनसोल के इतिहास में आई अब तक की सबसे भीषन बार में हुए नुक्षान के बाद अब राज्य सरकार बार प्रभावित लोगों तक साहता पहुँचाने में जुड़ गई है सुक्रवार को राज्य की आप्दा प्रवंधन बिभाग के मंत्री जावित खान तथा कानून और PWD मंत्री मले घटक ने सर्वप्रथम ADDA के गेस्ट हाउस में जिला प्रशाशन के साथ बैठक की इस बैठक में दोनों मंत्रियों ने आसनसोल समेत पस्चिम बर्दोमान जिले में बार से हुए नुकसान को लेकर ब्रिस्तित जानकारी ले साथ ही बार प्रभावितों के लिए मुआपजे को लेकर भी बिचार विमर्स किया गया जिला प्रशाशन के साथ बैठक के बाद मंत्री जावेत खान और मंत्री मले घटक ने बार से सबसे ज़ादा प्रभावित जेल पार के बिविन इलाकों का दौरा किया उन्होंने कुछ इलाकी में जाकर बार से हुई तवाई का मनजर देखा और बार प्रभावित लोगों से मुलाकत कर बादशीत की उन्होंने बार प्रभावित लोगों को राज्य सरकार की तरफ से हर संभब सहयता का आशवाशन दिया दरशल दो दिनों की बारिस के बाद आसनसोल सलपांचल में जिस तरह की जल प्रले की स्थीती देखी गई उससे हर कोई धैशत में आ गया आलम यह था की बार प्रभावित अलाकों में फसेल लोगों को निकालने के लिए डिजास्टर मैनेजमेंट और NDRF की साथ सेना की मदद लेनी पड़ी कानून एबंPWD मंतरी मले घटक ने बताया की या आसनसोल के इतिहास में आई अब तक की सब्शेभीशन बार थी लगातार हुई बारिस तथा डिवीशी द्वारा मायथन और पंचित टेम से अचानक भारी मात्रा में पानी छोड़ दिये जाने के कारण आसनसोल समेथ पस्चिम बर्दमान जिले में बार की गंभिर स्थीति उत्पन हुई उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ममता बैनरची ने खुद कई बार उनसे फोन पर आसनसोल समेथ पस्चिम बर्दमान चिले में बाड के हालात के बारे में जानकारी लिए और राज्जी सरकार के तरफ से किये जारे बचाब एबम रहत कारिय की समिक्षा की है मुख्यमंत्री ने बार प्रभावित लोगों की सभी प्रकार की शायता करने का आज़वाशन दिया है वही दूसरी तरफ राजे की आपदा प्रवंधन बिभाग की मंत्री जावित खान ने कहां की आसनसुल में बार से हुए नक्षान का आकलन लगाया जारा है सभी इलाकों का निरिक्षन करने के बाद प्रिस्तित रिपोट तैयार होगी उसी रिपोट के आधार पर मुखजी की राशी का निरधारण किया जाएगा मुआवजार रासी बार प्रभावित लोगों की सिधे बैंक खाते में ट्रांसफर की जाएगी रांबा भुयादफ की रिपोर्ट पबिक टाइम्स